अस्सलाम वालेकुम viewers, I am Zara Ali and welcome to my YouTube channel Health is Wealth. आज जो वीडियो मैं लेकर आई हूँ वो pregnancy के twenty four week से रिलेटेड है कि आपका चौबीसवां हफ्ता कैसा रहेगा। twenty four week का मतलब है अभी सिक्स मंथ लगा हुआ है, यानी कि सेकंड ट्राइमेस्टर चल रहा है। आपका ऑलमोस्ट अपनी pregnancy का टू थर्ड हिस्सा कंप्लीट हो चुका है। अभी डिलीवरी को सिर्फ तीन माह बाकी हैं। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आपके baby में क्या क्या चेंजेस आए हैं, आपके अपने अंदर के क्या क्या चेंजेस आए हैं, आपको किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है और कौन कौन सी टिप्स को फॉलो करना है। तो सबसे पहले बात करेंगे आपके baby के बारे में, जिसका हर औरत को इंतज़ार होता है बेसब्री से कि उसका baby अब कितना बड़ा हो गया है और वो कैसा दिखता है। तो इस वक्त आपके baby का जो वज़न है वो साढ़े पाँच सौ से सवा छः सौ ग्राम तक है, यानी कि कभी बच्चे का वज़न जो है वो साढ़े पाँच सौ, कभी छः सौ और कभी कभी सवा छः सौ तक भी हो जाता है। और अगर किसी फ्रूट के साथ कंपेयर करें तो एक छोटे साइज़ का जो ख़रबूज़ा होता है उसके बराबर अभी आपका baby है। अगर बच्चे की हाइट आप पूछेंगी तो ये अट्ठाईस से तीस सेंटीमीटर तक हो सकती है। इसके अलावा हमने जो भी twenty three week में baby के साइन एंड सिम्टम्स डिस्कस करे हैं वही सब कंटिन्यू रहेंगे। बच्चे का जो मसल मास है उसकी काफ़ी रैपिडली ग्रोथ हो रही है। बच्चे के मसल मास हैं, बोन्स हैं और वो सब जो हैं वो तेज़ी के साथ ग्रोथ कर रहे हैं। इसके अलावा बच्चे की स्किन के नीचे अभी फ़ैट की लेयर बनना शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से बच्चे का वज़न काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ेगा। इसके अलावा दूसरी अहम बात यह है कि अब बच्चे की स्किन जो है वो कलर लेना शुरू करेगी। twenty three week से पहले बच्चे की स्किन का कलर वाइट रहता है, लेकिन अब twenty three week के बाद यानी कि twenty four week में अभी मेलान बोलते हैं हम लोग, या पिगमेंट्स डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है baby की स्किन के ऊपर। तो इसकी वजह से baby की स्किन का कलर अब थोड़ा चेंज दिखेगा। अगर आपका baby बहुत ही ज़्यादा फेयर कलर का है तो गोरी गोरी स्किन दिखेगी, या बच्चा थोड़ा सांवला है या कॉम्प्लेक्शन डार्क है तो अभी थोड़ी उसकी स्किन जो है वो डार्क होने लगेगी। लंग्स मैच्योरिटी जो है वो काफ़ी एक्टिव होने लगती है, यानी कि बच्चे के फेफड़े मजबूत होना शुरू हो गए हैं। एरियोला का जो फंक्शन है वो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सचेंज करना है। तो एरियोला की ग्रोथ जो है अब twenty four week से वो काफ़ी तेज़ी के साथ होना शुरू हो जाएगी। अब है ऑडिटोरी सिस्टम। तो ऑडिटोरी सिस्टम जो है बच्चे का, जिसे हेयरिंग सिस्टम भी बोलते हैं, वो भी मैच्योर होने लगते हैं। बच्चा वो रिकॉग्नाइज़ कर पाता है, जैसे कि बच्चे ने कोई साउंड सुना है और वो दोबारा कभी किसी दिन वही साउंड सुनता है तो उसे एनालाइज़ करता है। तो या तो वो एकदम से मूवमेंट करके आपको बताएगा या फिर बिल्कुल ही स्टॉप हो जाएगा। तो इस बात का मतलब है कि बच्चे ने उस साउंड को पहचान लिया है।
बाकी जो भी बच्चे के ऑर्गन्स हैं, जैसे कि kidney, liver, brain, intestine, genitalia है, सभी अच्छे से काम करने लगते हैं। बच्चे का सकिंग एंड स्वॉलोइंग मूवमेंट भी एक्टिवली चलते रहते हैं। अब बात करेंगे मम्मी के बारे में कि आपके अंदर क्या क्या चेंजेस आए हैं। यहाँ twenty four week तक आते आते आप इस चीज़ को नोटिस करेंगी कि आपका वेट जो है वो तेज़ी के साथ बढ़ रहा है और आप ख़ुद भी इस चीज़ को फील कर सकती हैं। इसके अलावा आपके कपड़ों का साइज़ बढ़ रहा है और ये दिन ब दिन बढ़ता जाएगा। जैसे जैसे आपका अपना वज़न बढ़ेगा उसके साथ साथ आपके कपड़ों का साइज़ भी बढ़ता जाएगा। स्वेलिंग ऑन बॉडी यानी कि जिस्म पे सूजन आ सकती है, यह भी हो सकता है कि आपको इतनी ज़्यादा महसूस ना हो, तो आगे चल के आपको ज़्यादा महसूस होगी। इसके अलावा हर औरत में सारे सिम्टम नहीं आते हैं, तो किसी किसी ख़वातीन को कोई कोई से सिम्टम्स आते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि इनमें से सारे सिम्टम्स आपके अंदर आएँ, तो थोड़े बहुत सिम्टम्स भी आ सकते हैं। बाज़ ख़वातीन ऐसी होती हैं जिनको कोई सिम्टम नहीं आते और उनकी pregnancy भी एक हेल्दी pregnancy होती है। हेडेक यानी कि सर का दर्द आपको ऑन ऑफ रहेगा, कभी हो जाएगा कभी नहीं होगा। बाज़ ख़वातीन ऐसी भी होती हैं जिनको पूरे नौ महीने सर दर्द रहता है और बाज़ ऐसी होती है जिनको एक दफ़ा भी सर में दर्द नहीं होता। अब है ग्रोथ ऑफ टमी। तो अगर आप अपने टमी का साइज़ पूछेंगी तो ये ऑलमोस्ट अम्बिलिकस तक पहुंचा हुआ है। आपकी अम्बिलिकस पूरी बाहर आ जाती है, तो इसको स्माइलिंग अम्बिलिकस भी बोलते हैं। पेशेंट इसके लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न होती हैं कि एकदम से मेरी अम्बिलिकस बाहर आ रही है, छठे महीने में नोटिस करेंगी आप, तो ये नया चेंज आपको अपने अंदर यानी twenty four week में महसूस होगा। दूसरा कार्पल टनल सिंड्रोम बोलते हैं कि आपको कलाई पर हल्का सा एकदम से अनकंफर्टेबल टिंगलिंग और प्रिंकलिंग पेन स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि यहाँ कलाई पर सूजन बढ़ती है, प्लस ये जॉइंट बहुत ज़्यादा लैक्स हो जाते हैं, तो यहाँ के नर्व जो हैं वो कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं। तो अक्सर ख़वातीन कहती हैं कि रिस्ट जॉइंट यानी कि कलाई पर मूवमेंट करते हैं तो दर्द होता है। तो इसका रीज़न क्या है कि सूजन बढ़ती है, प्लस विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है, तो इसमें आपको मूवमेंट रखने के लिए ऑयल मसाज करना होगा। यहाँ पर मैं आपको टिप्स के अलावा कुछ अहम बातें भी बताती चलूँ। तो सबसे पहले है रिपीट एनोमली स्कैन। अगर आपको डॉक्टर ने स्कैन रिपीट करने को कहा है तो जो भी हाई रिस्क पेशेंट है, अगर किसी के टमी पर फैट बहुत ज़्यादा है या किसी को डायबिटीज़ है या बच्चा यानी कि पहले baby में दिल की बीमारी की कोई हिस्ट्री है या जो भी आपकी डॉक्टर आपको एडवाइस कर रही है, तो आपको लेट एनोमली स्कैन रिपीट करना है। तो twenty four week में आपको एनोमली स्कैन का अपॉइंटमेंट लेना है और स्कैन करवा के अपनी डॉक्टर को दिखाना है।
दूसरा है फेटल टू डी इको। तो फेटल टू डी इको का मतलब है आपके बच्चे के हार्ट का सोनोग्राफी डिटेल। वो भी अगर आप अनकंट्रोल जो है डायबिटीज़ की पेशेंट है या आपको पहले से यानी कि pregnancy से पहले से डायबिटीज़ है या फिर आपके पहले baby में हार्ट डिजीज़ था या आपके बच्चे के अराउंड पानी बहुत ज़्यादा है या आपकी एज जो है वो थर्टी फाइव से ऊपर है, तो ये fetal two D echo twenty four week के अराउंड होगा। एक और इम्पॉर्टेंट टेस्ट होता है इस वीक में, यानी कि जिसे हम लोग कहते हैं सेवेंटी फाइव ग्राम जीएसटी, जिसका मतलब है ग्लूकोज सेंसिटिविटी टेस्ट। छठे महीने में ये टेस्ट होता है। इस टेस्ट में ख़ातून को ग्लूकोज़ देते हैं और ग्लूकोज़ देकर आपकी बॉडी को सेंसोडाइन करते हैं और दो घंटे के बाद आपका शुगर टेस्ट करते हैं, ब्लड शुगर टेस्ट करते हैं। अगर आप डायबिटीज़ हैं तो इतना ग्लूकोज़ डी पीने के बाद आपकी शुगर बढ़ जाएगी और अगर आप डायबिटिक नहीं हो तो इतना सारा ग्लूकोज़ डी पीने के बाद आप शुगर हज़म कर सकेंगी और आपकी शुगर लेवल जो है वो नॉर्मल रहेगा। तो ये टेस्ट आपका twenty four week में होता है। इसके अलावा बाकी जो भी टिप्स हैं वो आप इस twenty four week में भी फॉलो करती रहेंगी, जो मैं आपको शुरू ही से बता रही हूँ। ये सब बेसिक टिप्स हैं जो आपको अब तक याद हो चुकी होंगी, जैसे कि आपने डाइट चार्ट को फॉलो करना है और वेजिटेबल्स खानी है, फ्रूट्स खाने हैं, पानी तीन से चार लीटर पीना है, एक्सरसाइज करनी है, वॉक करनी है, अपनी तमाम मेडिसिन्स को टाइम पर लेना है, बच्चे की मूवमेंट का ख़ास ख्याल रखना है, डॉक्टर की अपॉइंटमेंट आपने मिस नहीं करनी है। इन तमाम बातों को मद्देनज़र रखते हुए अपना और अपने बच्चे का ख़ास ख्याल रखें। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।